क्या आपको पता है कि अगर आपके पास एक नॉर्मल Facebook पेज है तब भी आप Facebook Stars वाले ऑप्शन को अपने पेज पे सेटअप कर सकते हो? जी हाँ गाइज, अब वो ज़रूरी नहीं कि आपके पास एक गेमिंग पेज हो तब आप Facebook पेज पे अपने स्टार्स वाले ऑप्शन को सेटअप करो। अब आपके नॉर्मल पेज पर भी ये काम करेगा, यानी कि आप अपने नॉर्मल Facebook पेज पर भी Facebook Stars वाले ऑप्शन को सेटअप कर सकते हो। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अपने Facebook पेज पे एक नॉर्मल वीडियो भी पोस्ट करते हो तब भी कोई भी यूज़र आपको स्टार सेंड कर सकता है, यानी कि ये ज़रूरी नहीं कि आप लाइव स्ट्रीम ही करो। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखने वाले हैं कैसे आप अपने Facebook पेज पे स्टार्स वाले ऑप्शन को सेटअप कर सकते हो और कैसे बैंक डिटेल्स वगैरह ऐड करना ये भी जानेंगे। हेलो गाइज, आपका स्वागत है हमारे चैनल के फर्स्ट वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, हम लोग आ चुके हैं फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो के डैशबोर्ड में। तो यहाँ पे आपको Facebook Stars को इनेबल करने के लिए आपके पास यहाँ पे दो मेथड्स हैं, तो हम लोग दोनों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले मेथड को जान लेते हैं कि कैसे आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका जो Facebook पेज है वो Facebook Stars को इनेबल करने के लिए एलिजिबल है कि नहीं। तो एलिजिबिलिटी को चेक करने के लिए आपको सिंपली जाना है monetization में। monetization में आप यहाँ पे व्यू पेज एलिजिबिलिटी पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने सारी पेज की सेटिंग्स आ जाएंगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे चार पेजेस हैं। तो चलिए मैं आपको अपने ही पेज का दिखाता हूँ। तो अभी हम लोग का पेज तो फिलहाल एलिजिबल नहीं है, मेरे पास एक और पेज है जिस पे आपको मैं सेटअप करके भी बताऊंगा कैसे सेटअप करना है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे देखिए स्टार्स का ऑप्शन है, यहाँ पे क्या लिखा है, इन्विटेशन ओनली। वैसे Facebook Stars को सेटअप करने के लिए कोई ऐसी क्राइटेरिया नहीं है, आपको सिंपली करना क्या है, आपको इसके इन्विटेशन को पाने के लिए आपको सिंपली अपने Facebook पेज पे लाइव स्ट्रीम सेशन करना है दो तीन, ताकि आपके पास इन्विटेशन आ जाए इसको सेटअप करने की। वैसे तो यहाँ पे कोई क्राइटेरिया तो है नहीं, तो आप सिंपली यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे करना है। ये तो हो गया फर्स्ट मेथड। आपको ये दूसरा ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको सिंपली क्रिएटिव टूल्स में जाना और लाइव डैशबोर्ड में जाना है। तो यहाँ पर भी आपको सेटअप स्टार का ऑप्शन राइट साइड में मिल जाएगा, जहाँ पे आपको टेस्ट ब्रॉडकास्ट दिख रहा है। फिलहाल तो हम लोग यहाँ पे लाइव स्ट्रीम नहीं किए हैं तो इस वजह से हम लोग के पास यहाँ ऑप्शन नहीं आ रहा है। चलिए मैं आपको दूसरे पेज पे ले चलता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आपको इसको सेटअप करना है। सो गाइज, जो हमारा पेज एलिजिबल है वो इंडियन गेमर्स के नाम से है, तो आप यहाँ पे देख पाओगे। तो मैं उसको सेलेक्ट कर चुका हूँ क्योंकि मैंने इस वीडियो को अपने सेकंड यूट्यूब चैनल पे ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। तो हम लोग इसमें बस डिटेल में जान रहे हैं कैसे आपको सेटअप करना है सारी चीज़ें। तो आप यहाँ पे देख पाओगे तो आपको सिंपली यहाँ पे लाइव डैशबोर्ड में जाना है और यहाँ पे सेटअप स्टार का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। जब आपके पास इन्विटेशन आ जाएगा तब आपको ये सेटअप स्टार का ऑप्शन मिलेगा। फिर इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ पर्सनल डिटेल्स ऐड करनी पड़ेंगी, जैसे कि आपकी कंट्री कौन सी है, फिर आपका बिजनेस टाइप कौन सा है, ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद तो आप जैसे ही ये दोनों चीज़ों को सेलेक्ट कर लोगे तो आपके पास कुछ और ऑप्शंस आ जाएंगे, जैसे कि आपका यहाँ पे लीगल नेम, एड्रेस और यहाँ पे आपका सिटी टाउन वगैरह यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर दीजिएगा। फिर आपको यहाँ पे एक लास्ट में ऑप्शन मिलता है लीगल इन्फॉर्मेशन के नाम पे। फिर यहाँ पे अदर गवर्नमेंट्स आप सेलेक्ट करके आप सिंपली यहाँ पे अपना नाम ऐड कर दीजिए और सिंपली आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे तो आपको यहाँ पे पेमेंट्स ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे अपने बैंक की डिटेल्स ऐड करनी पड़ेंगी, जैसे कि आपका बैंक किस कंट्री में है। फिर उसको ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे स्विफ्ट कोड ऐड करना पड़ेगा। स्विफ्ट कोड आप यहाँ पे गूगल पे सर्च कर सकते हो। जैसे कि मेरा बैंक यहाँ पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं यहाँ पे गूगल पे सिंपली सर्च कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, तो मैंने अकाउंट नंबर यहाँ डाल दिया है। आप सिंपली यहाँ पे लिंक बैंक अकाउंट पे क्लिक करोगे तो आपका अकाउंट लिंक हो जाएगा। और हाँ, एक और चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप पेपैल के थ्रू भी पेमेंट्स ले सकते हो। अगर आपके पास पेपैल का अकाउंट है तो आप सिंपली पेपैल अकाउंट को यहाँ पे लिंक कर सकते हो। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे रिव्यू करना पड़ेगा अपने डिटेल्स को, आपकी सारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ जाएंगी तो आप यहाँ पे देख सकते हो। फिर आपको यहाँ पे लास्ट में डेट ऑफ बर्थ डालना है और सिंपली कंफर्म पे क्लिक कर देना है। बस इतना सा प्रोसेस था। इतना करने के बाद आपके Facebook पेज पे स्टार्स वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो गाइज आपके वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में जरूर लिख के बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिए। खैर गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नया अमेजिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।